जय हिंद। Welcome to Vijaypath Education Palampur. एक बार फिर से Current Affairs के इस सेशन में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम जुलाई 2020 के Current Affairs को डिस्कस करेंगे, जिसके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो वन लाइनर फॉर्म में और MCQ फॉर्म में आज हम डिस्कस करेंगे। ये सभी आपके जुलाई मंथ 2024 के Current Affairs रहेंगे। ये सभी क्वेश्चन आपके banking, SSC, Defence, railway, all India state government exam जो रहते हैं उन सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। Current Affairs के सेशन में हम national, international, economic, sports, science, technology, personal news, summit and conferences and जो भी मिसलेनियस हमारे क्वेश्चन रहते हैं वो आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। सो स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। उससे पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और Current Affairs की मंथली और वीकली टेस्ट सीरीज एंड इसकी वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से, Vijaypath All Exam Preparation app. So start करते हैं आज की इस क्लास को। सबसे पहला क्वेश्चन रहेगा, भारत में मोटो जीपी के लिए ब्रांड एम्बेसडर किसे नामित किया गया है? जो मोटो जीपी होती है फेस कर रेस कर जो है एक रेसर गेम है, तो उसके लिए भारत में शिखर धवन को मोटो जीपी का नया ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया गया है। 2024 में जो है वो सीजन 9 जो है ये रेस शुरू हो चुकी है और 2 अगस्त को जो है इसका समापन हो जाएगा अभी एक दो दिन के अंदर अंदर। और इसमें जो है वो ब्रांड एम्बेसडर शिखर धवन को, जो कि एक इंडियन स्पोर्ट्समैन हैं, क्रिकेट के खिलाड़ी हैं, उनको नया ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया गया है यूरो स्पोर्ट्स इंडिया के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ग्लोबल CSR सस्टेनेबिलिटी और ESG अवार्ड्स 2024 में किस ट्रस्ट को best child and women development initiative of the year 2024 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो उस ट्रस्ट का नाम है कुरुम्बा शैक्षिक और charitable trust. Most important question रहेगा और जितने भी आपके ऑल इंडिया लेवल एग्जाम हैं, SSC, CHSL, GD या फिर आपके MTS के एग्जाम हैं, बैंकिंग सेक्टर के एग्जाम हैं, उनमें इसी तरीके का यूनिक लेवल का Current Affairs पूछा जाता है, तो आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। जो बेस्ट चाइल्ड एवं women development initiative of the year award 2024 जिससे सम्मानित किया गया उसका नाम है कुरुम्बा शैक्षिक and charitable trust. Important question है। बाकी अगर आप इसकी डिस्क्रिप्शन को देखना चाहते हैं तो आप इसकी यहाँ से डिस्क्रिप्शन को इजीली पढ़ सकते हैं, अपने नोट्स बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड रहेगा, प्रसिद्ध हृदय शल्य चिकित्सक और S T S C T I M S T के संस्थापक कौन थे जिनका हाल ही में 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो उनका नाम था डॉक्टर बाली बालियाथन। डॉक्टर बालियाथन जो थे उनका अभी हाल ही में जो है वो 90 वर्ष की आयु में जो है वो निधन हो गया और ये मणिपाल में इनका जो है वो निधन हुआ है। भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान एकेडमी के पूर्व अध्यक्ष भी रह चुके हैं, राष्ट्रीय अनुसंधान के प्रोफेसर भी ये रहे हैं। केरल विश्व केरल विश्वविद्यालय से इन्होंने मेडिकल साइंस में जो है वो अपनी डिग्री जो थी वो हासिल की थी और अभी कुछ समय पहले जो है वो इनका निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 22 अगस्त 2024 से पहले तमिलनाडु के उप उप मुख्यमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया जाना तय है? तो उनका नाम है उदयनिधि स्टालिन। तो तमिलनाडु के उप मुख्यमंत्री ये बनेंगे 22 अगस्त से पहले पहले। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये मुख्यमंत्री एम के स्टालिन के बेटे हैं और उदयनिधि को सरकार में अधिक प्रभावशाली भूमिका निभाने के लिए और अपनी एक फैमिली सपोर्ट करने के लिए भी इनको जो है वो वहाँ का उप मुख्यमंत्री नियुक्त किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। 2023 में सेलिब्रिटी ब्रांड वैल्यू रैंकिंग में सबसे शीर्ष स्थान पर कौन रहा है? तो इसमें विराट कोहली जो हैं वो सबसे आगे इस रैंकिंग में रहे हैं। क्रिकेटर विराट कोहली ने 2023 में 227.9 मिलियन डॉलर के ब्रांड मूल्य के साथ भारत के सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी का शीर्ष स्थान जो है वो हासिल किया है और इसके साथ ही दूसरे स्थान पर रहे हैं एक्टर रणवीर सिंह। अगला क्वेश्चन है, 19 जुलाई को F E modern B F S I शिखर सम्मेलन 2024 का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो आरबीआई के गवर्नर हैं, ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, उनके द्वारा ये 19 जुलाई 2024 को मुंबई में इस शिखर सम्मेलन की जो है वो इस शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया गया और इस शिखर सम्मेलन में भारत की तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था को पहचाना गया, किस तरीके से आर्थिक ढांचे को हम और मजबूत कर सकते हैं और इंडिया में इतनी चुनौतियों के होने के बावजूद भी इंडिया जो है वो इतना अच्छा रिजल्ट जो है वो ऑल ओवर वर्ल्ड के अनुसार जो है वो दे रहा है। तो उसके लिए शिखर सम्मेलन जो है वो किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, पी डब्ल्यू सी इंडिया के अध्यक्ष के रूप में दूसरे कार्यकाल के लिए किसे पुनः चुना गया है? तो पीडब्ल्यूसी इंडिया ने संजीव कृष्ण को एक बार फिर से अध्यक्ष के रूप में चुना है और ये 1 अप्रैल 2025 से चार साल के लिए जो है वो इस पद पर ये रहेंगे और इनका पहला कार्यकाल जो था वो उन्नीस सौ, दो हज़ार इक्कीस में सॉरी शुरू हुआ था और उसके बाद अब इनको एक बार फिर से जो है वो अध्यक्ष बनाने की तैयारी है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राज्य अमेरिका में भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? देखिए राजदूतों से क्वेश्चन आपके लिए बनते हैं। विनय मोहन क्वात्रा जी को जो है वो भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है। अब कहाँ किया गया है? संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में। तो ये इंफॉर्मेशन जो है वो विदेश मंत्रालय के द्वारा जो थी वो बताई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, किस अभिनेता, किस भारतीय अभिनेता को मेलबर्न 2024 के भारतीय फिल्म महोत्सव में भारतीय कला के संस्कृति के राजदूत के रूप में सम्मानित किया जाएगा? तो उनका नाम है रामचरण। उनका नाम है रामचरण। तो काफी प्रसिद्ध ये एक्टर हैं बॉलीवुड के भी, साउथ के भी, और इसलिए इनको जो है वो इनके उत्कृष्ट योगदान के लिए भारतीय कला और संस्कृति के दूत का पुरस्कार जो है वो इनको दिया जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरीके के क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में जुलाई 2024 में गुयेन फू ट्रोंग का निधन हो गया। ये किस देश के मुख्य नेता थे? तो वियतनाम के मुख्य नेता थे, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में केंद्रीय खेल मंत्री, केंद्रीय खेल मंत्री मनसुख मांडविया द्वारा लॉन्च किए गए कीर्ति कार्यक्रम का पूर्ण रूप क्या है? देखिए ध्यान रखेंगे कि भारत के जो खेल मंत्री हैं उनका नाम क्या है? मनसुख मांडविया। मनसुख मांडविया जो है वो केंद्रीय खेल मंत्री हैं। इनके द्वारा कीर्ति कार्यक्रम जो है वो शुरू किया गया। अब कीर्ति है क्या? Khelo India rising talent identification, Khelo India rising talent identification के दूसरे चरण की शुरुआत जो है वो केंद्रीय मंत्री या खेल मंत्री मनसुख मांडविया जी के द्वारा जो है इसकी शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, उस नोबल शांति पुरस्कार का नाम क्या है जिन्हें गांधी मंडेला पुरस्कार 2020 जो था वो मिला था? तो उनका नाम रहेगा रिगोबेर्ता मेंचुतुम, ये इनका नाम है और इनको जो है वो नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, नूरो, नूनो बोर्गेस ने नॉर्डिया ओपन में किसे हराकर अपना पहला एटीपी टूर खिताब जीता है? तो राफेल नडाल, राफेल नडाल इनके द्वारा जो है ये अपना पहला एटीपी टूर खिताब जो है वो जीत लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, निम्नलिखित में से किन दो भारतीय टेनिस खिलाड़ियों को अंतर्राष्ट्रीय tennis hall of the fame में शामिल किया गया है? देखिए काफी बड़ी बात होती है कि इंटरनेशनल लेवल पे, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो है वो tennis hall of the fame में शामिल किया गया है दो भारतीय खिलाड़ियों को, जिनका नाम है लिएंडर पेस और विजय अमृतराज। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो इस तरीके के आपके बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने आईएएस अधिकारी के अधिकारी के बासुकी को बाहरी सहयोगों, सहयोग से संबंधित मामलों के प्रभारी सचिव के रूप में नियुक्त किया है। तो ये केरल राज्य सरकार ने जो है इनको नियुक्ति दी है। केरल सरकार ने आईएएस अधिकारी के बासुकी को विदेश सचिव नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, तेलंगाना के मुख्यमंत्री द्वारा सिविल सेवा उम्मीदवारों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए नई शुरू की गई योजना का नाम क्या है? देखिए, योजनाएँ जितनी भी हैं वो आपको पता होनी चाहिए। अभी हाल ही में हिमाचल में भी इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि योजना जो है वो स्टार्ट की गई है। ये सारी जितनी भी नई नई स्कीम्स हैं वो आपको पता होनी चाहिए, जो इंपॉर्टेंट स्कीम निकल के आती हैं। तो तेलंगाना के द्वारा भी अभी सिविल सेवा उम्मीदवारों को फाइनेंस हेल्प प्रोवाइड करने के लिए एक नई योजना शुरू की गई है और इस योजना का नाम है राजीव गांधी सिविल अभय हस्तम। ये तेलंगाना के मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी जी के द्वारा जो है इस योजना की शुरुआत की गई है और इसमें कहा गया है कि जो मुख्य परीक्षा में सफल उम्मीदवार हैं उनको एक लाख रुपए की वित्तीय सहायता जो है वो प्रदान की जाएगी। तो इसके लिए कुछ कंडीशन जो है वो रखी गई हैं। देखिए, जैसे सिविल सेवा की बात करते हैं, अगर मैं हिमाचल के लेवल के ऊपर अगर बात करूं, जैसे एचएस है या आईएएस है, ये सिविल सर्विस हम इसे कहते हैं। तो जैसे अगर हिमाचल की बात करूं, सिर्फ अगर पांच पोस्टें एचएस या तहसीलदार या फिर आईएएस जो भी ऑल इंडिया लेवल पे हैं, अगर उनकी पोस्टें टोटल पाँच या छः हैं, तो अब यहाँ पे तो हज़ारों के हिसाब से बच्चे देते हैं अपने एंड टेस्ट। अब कुछ बच्चे जो हैं वो प्री क्वालिफाई कर लेते हैं, उसके बाद मेन भी क्वालिफाई करते हैं और उसके बाद इंटरव्यू, जिनका इंटरव्यू हो गया फाइनल मेरिट लिस्ट में आ गए, उनकी तो सिलेक्शन हो गई। लेकिन बच्चे तो सिर्फ पाँच ही सिलेक्ट होंगे, लेकिन जिन्होंने मेन तक मेहनत की है, मेन तक इंटरव्यू में भी उन वो पहुंचे हैं, तो उनको यहाँ पे फाइनेंस हेल्प देने की एक काफ़ी बड़ी मुहिम जो है वो स्टार्ट की गई है तेलंगाना सरकार के द्वारा। उनको एक लाख रुपए की जो है वो सहायता दी जाएगी। इसमें एससी, एसटी, ओबीसी, महिला और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग उम्मीदवारों के लिए योजना रहेगी। ईडब्ल्यूएस जो कैंडिडेट है उनके लिए योजना रहेगी जिनकी आय आठ लाख से कम होनी चाहिए। तो देखिए यहाँ पे भी थोड़ा सा एक डिस्क्रिमिनेशन हुआ है। ये योजना जो है वो ऑल ओवर सभी कैंडिडेट्स को होनी चाहिए जिनके द्वारा मेंस या इंटरव्यू क्रैक कर लिया जाता है, तो उनके लिए इसमें कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए। सिर्फ जनरल कैटेगरी को क्यों छोड़ दिया गया, तो ये थोड़ी सी यहाँ पे एक सोचने वाली बात रहेगी, लेकिन काफ़ी एक बेहतर स्कीम जो है वो सरकार के द्वारा लॉन्च की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने निर्माण श्रमिकों के अस्थायी आवास के लिए श्रमिक बसेरा योजना शुरू की है? देखिए श्रमिक बसेरा किस राज्य सरकार की योजना है? गुजरात की योजना है। तो ये क्वेश्चन आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है, कौन सा देश 2025 में प्रथम ओलंपिक ई स्पोर्ट्स खेलों की मेजबानी करेगा? ई स्पोर्ट्स खेलों की मेजबानी करेगा? तो वो है सऊदी अरब। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देखिए ई स्पोर्ट्स की बात की जा रही, ई स्पोर्ट्स का मतलब होता है जो भी कंप्यूटर लैपटॉप्स के ऊपर जो गेम्स खेली जाती हैं उसके लिए। जैसे अगर आप फ्री फायर आप जानते हैं, पबजी जानते हैं, उनके वर्ल्ड कप करवाए जा रहे हैं इंडोनेशिया में या फिर बाहर फॉरेन कंट्रीज में उनके वर्ल्ड कप, उनके स्पोर्ट्स जो हैं वो करवाई जा रही हैं। तो वैसे ही प्रथम ओलंपिक ई स्पोर्ट्स खेलों की मेजबानी 2025 में सऊदी अरब के द्वारा की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सकल पर्यावरण उत्पाद जीईपी सूचकांक लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो वो है उत्तराखंड। उत्तराखंड भारत का ऐसा पहला राज्य बना है जिसने पारिस्थितिकी तंत्र के विकास के लिए जो है वो जीईपी के माध्यम से शुरू करने की पहल की है और वहाँ के मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी। ठीक है, ये आप यहाँ पे छोटी-छोटी चीज़ें जो हैं वो इसको साथ-साथ में नोट करते चले। नेक्स्ट है, भारत की सीनियर पुरुष फुटबॉल टीम का नया कोच किसे नियुक्त किया गया है? जो मेन टीम है और उसके जो अभी नए कोच बनाए गए हैं वो मनोलो मार्केज बनाए गए हैं। और आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि अभी हाल ही में जो टीम इंडिया है, एक मेन टीम जो इंडिया है, उसके नए कोच के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2024 में अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ AIFF का player of the year award किसने जीता है? तो ललिया जुआला और इंदुमती करीस्थेन, इनके द्वारा जो है ये player of the year award football में इन इन्होंने अपने नाम जो है ये हासिल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हंगरी ग्रैंड प्रिक्स में फार्मूला टू रेस जीतने वाली भारत के पहले ड्राइवर कौन बने हैं? देखिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि फर्स्ट टाइम हो रहा है इंडिया में, तो कुश मैनी, कुश मैनी जो है वो इनके द्वारा फार्मूला टू की जो फार्मूला रेस होती, फार्मूला टू रेस, इसमें जीतने वाले पहले भारतीय ड्राइवर बने हैं, इसलिए ये क्वेश्चन जो है वो इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेडरल बैंक के नए एमडी और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो कृष्णन वेंकट सुब्रमण्यम जी को जो है वो फेडरल बैंक के नए एमडी और सीईओ आप बोल सकते हैं, इनको नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉकेटस चैलेंज चैलेंजेस इंटरनेशनल ट्रॉफी में रेस जीतने वाले वाली पहली महिला रेसर कौन बनी है? तो अकीर अतीका मीर, अकीता अतीका मीर सॉरी अतीका मीर जो है ये पहली ऐसी महिला रेसर बनी है जिनके द्वारा ये इंटरनेशनल ट्रॉफी जो है वो जीती गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं। नेक्स्ट है, 2024 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा ओलंपिक ऑर्डर किसे प्राप्त किया जाएगा? तो अभिनव बिंद्रा जी को। अभिनव बिंद्रा जी को जो है ये अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने भारत के पहले व्यक्तिगत ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता जो हैं वो अभिनव बिंद्रा को ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित करने की घोषणा की है। काफ़ी एक बड़ा सम्मान जो है वो भारत के लिए ये रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सियाचिन ग्लेशियर में परिच परिचालनात्मक रूप से तैनात होने वाली दूसरी भारतीय महिला अधिकारी कौन बनी है? तो सुप्रीता सीटी सुप्रीता सीटी जो है ये दूसरी भारतीय महिला अधिकारी बनी है सियाचिन ग्लेशियर में। और इससे पहले जो सबसे पहली थी कैप्टन शिवा चौहान। शिवा चौहान ये दुनिया के सबसे ऊँचा जो युद्ध क्षेत्र है सियाचिन ग्लेशियर, आप सभी जानते हैं, वहाँ पे जो है वो इन्होंने कठिन अपना परीक्षण जो है वो पूरा किया था और वहाँ पे तैनात होने वाली ये पहली महिला अधिकारी बनी थी और अब दूसरी भारतीय महिला अधिकारी बनी है सियाचिन ग्लेशियर में सुप्रीता सिटी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, broadcast engineering consultant India limited BECIL जिसे हम कहते हैं, उसके अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक सीएमडी के रूप में किसने अपना पद ग्रहण पदभार ग्रहण किया है? तो डी के मुरली जी के द्वारा जो है वो broadcast engineering consultant India limited के नए अध्यक्ष ये बनाए गए हैं। नेक्स्ट है, नासा ने मिस मिसी इलियट का हिप हॉप संगीत किस ग्रह पर भेजा है? तो शुक्र ग्रह पर ये चीज़ भेजी गई। देखिए नासा जो है वो यूनिक चीज़ों के लिए भी जाना जाता है। स्पेस में यूनिक चीज़ें जो होती हैं वो नासा के द्वारा भी कई बार की जाती हैं। अमेरिका जो एजेंसी है नासा, उसने जो है वो अंतरिक्ष में एक हिप हॉप गाना जो है वो प्रसारित किया और ऐसा ये पूरे यूनिवर्स में पहली बार हो रहा है, पहली बार ये चीज़ जो है वो हो रही है। उससे पहले फरवरी 2008 में English rock band the Beatles का गीत जो है वो अंतरिक्ष में भेजा गया था, लेकिन अब हिप हॉप सॉन्ग जो है वो भेजा गया है अंतरिक्ष में और ये शुक्र ग्रह पर भेजा गया है नासा के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, किस राज्य ने प्रोजेक्ट स्वास्थ्य नगरम के तहत टीबी मुक्त नगर पालिकाओं के लिए अनूठा मॉडल लॉन्च किया है? तो तेलंगाना सरकार के द्वारा ये स्वास्थ्य नगरम, आप ध्यान रखेंगे स्वास्थ्य नगरम जो है वो क्या है, एक योजना है एक तरीके की, जिसमें टीबी मुक्त नगर पालिकाओं के लिए ये नई योजना जो है वो तेलंगाना सरकार के द्वारा शुरू की गई है। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत सरकार ने आईआरसीटीसी को शेड्यूल ए सीपीएससी में अपग्रेड किया है। तो इसके जो वर्तमान अध्यक्ष हैं, यानी कि इंडियन रेलवे के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं, उनका नाम क्या है, संजय कुमार जैन। संजय कुमार जैन जो हैं वो ये आईआरसीटीसी के नए जो हैं वो अध्यक्ष हैं और अभी हाल ही में इन्होंने अपनी वेबसाइट को शेड्यूल ए सीपीएससी में अपग्रेड किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी महिला क्रिकेटर, भारतीय महिला क्रिकेटर स्मृति मंधाना को पीछे छोड़कर भारत की ओर से सर्वाधिक टी ट्वेंटी रन बनाने वाली महिला खिलाड़ी बनी है? तो हरमनप्रीत कौर। हरमनप्रीत कौर जो है वो इन्होंने इनके द्वारा जो है वो सबसे ज़्यादा रन जो है वो टी ट्वेंटी में बनाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आयकर दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय आयकर दिवस जो है ये मनाया जाता है 24 जुलाई 2024 को। तो इनकम टैक्स डे जो है वो 24 जुलाई 2024 को मनाया जा रहा है। और आयकर का जो पहला कानून था 1922 में लागू किया गया था, 1922 में, 1922 में इसको जो है वो लागू किया गया था और इसको स्टार्ट किया था 1860 में और 24 जुलाई 2024 को one sixty fifth income tax day जो है वो मनाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीटल के इस्तीफे के बाद अमेरिकी सीक्रेट सर्विस के कार्यवाहक प्रमुख के रूप में अभी किसे नियुक्त किया गया है? तो रोनाल्ड एल रोबे जूनियर्स को ये नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, सी डॉट ने cell free six G point विकसित करने के लिए कौन सी I T I I T के साथ साझेदारी की है? तो आईआईटी मंडी और आईआईटी रुड़की। देखिए हिमाचल के Current Affairs से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। भारत को सिक्स जी या फाइव जी तो आप सभी जानते हैं कि लॉन्च हो चुका है। सिक्स जनरेशन का इंटरनेट या उसकी जो स्पीड है वो प्रोवाइड करवाने के लिए centre for development of tele matrix यानी कि सी डॉट ने आईआईटी रुड़की और आईआईटी मंडी के साथ जो है वो सेल फ्री सिक्स जी को एक्सेस पॉइंट करने के लिए ये साझेदारी जो है वो की है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा 2024-25 के लिए institute of the cost accountants of India के सिक्सटी सेवन्थ अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो विभूति भूषण नायक जी को अभी हाल ही में institute of cost accountants of India के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, ऑस्कर पियास्ट्री ने किस ग्रैंड प्रिक्स में अपना पहला फॉर्मूला वन खिताब जो है वो जीता है? तो Hungarian grand prix, Hungarian grand prix. ये सारे आपके इंटरनेशनल लेवल के क्वेश्चन रहेंगे। नेक्स्ट है पेरिस ओलंपिक। ओलंपिक की आपको एक सेपरेट वीडियो भी मिलेगी। अभी हमारे ओलंपिक जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं पेरिस में और उनसे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे बनेंगे उनकी एक complete one liner MCQ form में एक या फिर थ्योरेटिकल वे में आपको एक कंप्लीट वीडियो जो है सेपरेट क्लास जो है वो उसकी आपको मिलेगी। पेरिस ओलंपिक का उद्घाटन समारोह फ्रांस में कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो सीन नदी के किनारे ये आयोजित किया जाएगा 26 जुलाई को और इसकी शुरुआत जो है वो हो गई है और ऐसा पहला ये समारोह होगा जो स्टेडियम के बाहर आयोजित होगा, ठीक है, स्टेडियम के बाहर सीन नदी के किनारे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन के सबसे युवा अध्यक्ष कौन बने हैं? तो अजिंक्य नाइक। अजिंक्य नाइक को Mumbai association, Mumbai cricket association MCA के सबसे युवा अध्यक्ष जो हैं वो ये बनाए गए हैं और इसके लिए जो था वो इलेक्शन हुआ था संजय नाइक और अजिंक्य के बीच में। तो अजिंक्य को जो है वो 221 वोट मिले और संजय जी को जो 114 वोट मिले और उसके बाद जो है इनको मुंबई एसोसिएशन का सबसे युवा अध्यक्ष जो है वो बना दिया गया है मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन में। नेक्स्ट है, किस संगठन ने भारतीय नौसेना के लिए निर्मित किए जा रहे दो उन्नत फ्रिगेटों में से पहला उन्नत फ्रिगेट त्रिपुट लॉन्च किया है? तो त्रिपुट जो है वो गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा लॉन्च किया है। भारतीय नौसेना के लिए जो है वो दो उन्नत फ्रिगेट्स में से ये पहला 23 जुलाई 2024 को लॉन्च कर दिया गया है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने भारतीय नौसेना में त्रिपुट को अभी हाल ही में लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, पेटीएम ने बिक्री केंद्र समाधान और कार्ड भुगतान मशीन उपलब्ध कराने के लिए किस बैंक के साथ साझेदारी की है? आप सभी जानते हैं कि मार्च 2024 में आरबीआई के द्वारा आरबीआई की गाइडलाइंस को फॉलो ना करते हुए पेटीएम्स के ऊपर बैन लगा दिया गया था। पेटीएम पेमेंट्स बैंक को पूरी तरह से बैन कर दिया गया। कुछ सर्विस जो है वो भी पेटीएम्स की रोक दी गई और पेटीएम्स को उसके बाद जो है वो किसी अन्य बैंक के साथ साझेदारी करनी पड़ी, जैसे एचडीएफसी है, एक्सिस बैंक है, एसबीआई बैंक है, तो डिफरेंट बैंक्स के साथ उसको साझेदारी करनी पड़ी। तो अब पेटीएम ने बिक्री केंद्र समाधान और कार्ड भुगतान मशीन उपलब्ध कराने के लिए एक्सिस बैंक के साथ जो है वो साझेदारी जो है वो की है। आप सभी जानते हैं fintech firm one nineteen ninety seven communication जो कि ब्रांड पेटीएम का मालिक है, ठीक है, पेटीएम उसके द्वारा ही स्टार्ट किया जाता है। इन, इन्होंने जो है एक्सिस बैंक के साथ जो है ये साझेदारी जो है वो की है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपके लिए रहेंगे और ये सभी क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अब जितने भी क्वेश्चन है वो आपको वन लाइनर फॉर्म में मिलेंगे। आप यहाँ से जब एक बार इस वीडियो को देखेंगे तो अपने आप आप यहाँ से वन लाइनर क्वेश्चन जो है वो पढ़ सकते हैं। जो भी अभी मैंने आपको क्वेश्चन कराए हैं उसी की ही वन लाइन फॉर्मेट में भी आपके लिए क्वेश्चन दिए गए हैं, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स जो हैं वो इनको डिस्क्रिप्टेड वे में पढ़ना चाहते हैं तो उनके लिए ये फॉर्मेट मैंने कवर करा दिया। और अब कुछ जो है वो सिर्फ वन लाइनर के ऊपर ही फोकस करते हैं, जैसे टोटल 50-60 क्वेश्चन उसमें से 30-35 क्वेश्चन वो करेंगे, तो उनके लिए ये वन लाइनर क्वेश्चन भी यहाँ पे हमारी इस पीडीएफ में प्रोवाइड किए गए हैं। अब ये जितने भी क्वेश्चन हमने डिस्क्रिप्टेड वे में बड़े पढ़े उन्हीं का ये वन लाइनर वर्जन जो है वो आपको यहाँ पे मिलेगा, जिसमें आपके ऑलमोस्ट फिफ्टी प्लस क्वेश्चन, ठीक है, सिक्सटी क्वेश्चन जो है वो आपके यहाँ पे टोटल ये रहेंगे। सारे के सारे वन लाइनर क्वेश्चन है। कुछ आपको नए क्वेश्चन भी यहाँ पे देखने को मिलेंगे, जैसे क्वेश्चन है 55, अश्विनी वैष्णव ने भारत के पाँच पाँच सौवें सामुदायिक रेडियो स्टेशन अपना अपना रेडियो 90.0 एफएम का उद्घाटन जो है वो आइजोल में किया है। आइजोल में इनके द्वारा ये उद्घाटन किया गया। तो कुछ नए क्वेश्चन भी आपको वन लाइनर फॉर्म में मिलेंगे। बाकी जो भी अभी तक हमने क्वेश्चन यहाँ पे पढ़े, ठीक है, वही चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। जैसे कि ये त्रिपुट की बात की थी, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड, पेटीएम की बात की, एक्सिस बैंक के साथ समझौता किया, मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन के नए अध्यक्ष अजिंक्य नायक को बनाया गया। तो ये आपके वन लाइनर क्वेश्चन रहेंगे। अब इसके साथ साथ अगर जो बच्चे हमारे इस क्वेश्चंस को इंग्लिश मीडियम में पढ़ना चाहते हैं तो आपके लिए बाइलिंगुअल ये चीज़ प्रोवाइड करवाई गई है। जो आपके क्वेश्चन MCQ बेस्ड जो क्वेश्चन थे वो आपके यहाँ पे आपको इंग्लिश फॉर्मेट में भी प्रोवाइड करवाए जाएंगे। और जिनको जिनको अगर यही क्वेश्चन अगर आपको वन लाइनर फॉर्मेट में अगर पढ़ने हैं, उसको अगर आप रीड करना चाहते हैं तो आपको इसी पीडीएफ के सबसे नीचे जो है वो आपको इंग्लिश मीडियम में ये क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो आई होप आपको आज की क्लास जो है वो अच्छी लगी। जुलाई 2024 मंथ के करंट अफेयर को हमने डिस्कस किया। उससे पहले लास्ट ईयर के आ, सभी मंथ वाइज हम हमारे जो करंट अफेयर हैं वो आपको हमारे यूट्यूब चैनल और उसके साथ साथ हमारे एप्लीकेशन के ऊपर भी मिल जाएंगे। यूट्यूब के ऊपर सिर्फ आपको उसकी वीडियो मिलेगी और हमारी एप्लीकेशन के ऊपर वीडियो विद पीडीएफ आपको वहाँ पे मिल जाएगी in the form of bilingual. तो क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके आप ज़रूर बताएं और एप्लीकेशन को आप ज़रूर डाउनलोड करें प्ले स्टोर से, Vijaypath all government all exam preparation app, अगर उसको आप डाउनलोड कीजिए, रजिस्ट्रेशन कीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है। और करंट अफेयर के सेशन में जाके आप अपने इस करंट अफेयर के सेशन को देख सकते हैं। उसके साथ अगर आप हिमाचल के डिफरेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप ऑल इंडिया लेवल के SSC, जीडी, सीएचएसएल या बैंकिंग सेक्टर की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड हमारी आप टेस्ट सीरीज़ या कोर्स को भी बिल्कुल नॉमिनल से प्राइस में आप परचेज कर सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इस वीडियो को शेयर कीजिए। जल्दी ही नए सेशन के साथ मैं आपसे जुड़ूंगा। तब तक के लिए आप अपने नोट्स बनाइए, अपना ध्यान रखिए और Vijaypath Education के साथ आप बने रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।